हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है अरुन कुमार और आप देखना सुरू कर चुके हैं टीटू क्लासिस आज की वीडियो में बात करने वाले हैं भारत में धान की खेती से रिलेटिड कुछ इंपोर्टेंट कॉस्टन परी की द्रश्टी से भी और में एक्जाम की द्रश्टी से भ भारत में जो धान की खेती होती है जब पोधा खेत के अंदर लगा होता है उसे धान कहा जाता है और उसे जो फसल उत्पादित होती है जो आनाज उत्पादित होता है उसे चावल कहा जाता है यह आपको पताई होगा धान का जो वेग्यानिक नाम है उसका वो है औरेजा में काट ली जाती है मतलब इनके लिए अधिक ताप मान की यवस्थ सकता होती है बरसात की भी अधिकाcha boxer, अवस्थ सकता होती है है ऐसक हम कह सकते हैं। जुन जुलाई में बोई जाती है, एक्टूबर जब जब खेत में धान होता है उसके आज साथ-साथ में जो खेति आपको जो अगर आप agriculture से related है अगरी कल्टर के बारे में थोड़ा बहुत जानते तो ये सारी सारी जो फसले हैं उसी टाइम पर उगाई जाती है तो ये सारी के सारी खरीब की फसले है धान एक उश्णकटी ब नहीं होती वहां मिट्टी में घयर नहीं सकता यहां पर मिट्टी में पानी के टैरने की बहुत जरूरूरत होती है धान당 dispara में चाहिए अगर आप थोड़ा बहुत भी agriculture related हैं सम्मंदित रहे हैं किसी समय तो आप जानते होंगे धान के खेतों से methane gas होती है CH4 उसका लगातार उत्सरजन होता रहता है उसकी जड़ों से धान की जड़े होती है वहां से CH4 gas का सरजन होता रहता है तो इस तरह से आप कह सकते हैं कि पर्यावरण भी विसैला होता है धान की खेती करने से एक तथ्य ये भी है वरसा की बात करें तो 150 से 200 सैंटीमीटर वरसी वरसा की आवसकता होती है मतलब धान की खेती के लिए अधिक वरसा की आवसकता होती है आप मैप में देख सकते हैं भारत का पश्मी घाट बारत पूर वुढ़ेत को पूर्वी तट पे जो मैदान है और ये नॉर्थिस्ट वाला च्हित्र जहां पर अधिक वर्षा होती ये प्लस ये जा सकता है बसरते मिट्टी आपकी चिकनी दो मट्र कछारी होनी चाहिए और तापमान 20 से 30 डिगरी सेंटिग्रेट होना चाहिए सिचाई करके भी इस खेती को किया जा सकता है चावल जैसा कि मैंने आपको बताया भारत की जो अधिकान साबादी है उसका मुख्य भोजन है औ तो आपको फसल पढ़ाते समय और तत्थे बता थाहूं कौन सा इस टेट आगे है कौन सा देश उत्पादन में आ गए है तो यह साल बदलते रहते रहते हैं क्योंकि हर साल उत्पादन कम ज्यादा होता रहता है तो जब जिस साल भी जबी पिए ऐक्जाम देने जाएंगे तो इस fact को एक बार cross check जरूर कर लीजीगा कि कहीं ये data change तो नहीं हो गया है मैं वर्तमान data बता रहा हूं तो विश्व में चीन सबसेरा चावल उत्पादित करता है दूसरे नमबर पर भारत चावल उत्पादित करता है तीसे नमबर पर इंडोनेसिया और चोथे नमबर पर एसिया के हैं याद रखिएगा चीन भारत इंडोनेसिय और बंगलादेश करम भी याद रखिएगा अगर हम भारत की बात करें तो भारत में इस मैप में भी आप देखके समझ पा रहा हूंगे सबसेरा चावल जो है पस्मी बंगाल में पैदा किया जा रहा है हाला कि उत्त चावल को उत्पादन कर रहा है उन सब को आप यहां पर देख सकते हैं जम्मू कस्मीर में चावल का उत्पादन होता है हरियाना पंजाब में चावल का उत्त पादन होता है उत्तर प्रदेश में होता है बिहार में होता है बंगाल में होता है जारखंड में होता है इधर आ प्रदेश में धान उत्पदित हो रहे हैं हमारे पूर्वी तट पर उडिसा तमिलाडू उडिसा आंद्र प्रदेश तेलंगना तमिलाडू में पस्मी घाट में पस्मी तट पर केरला करनाट का महराष्ट्रा और गुजरात में भी चावल का उत्पदन किया जाता है राजिस प्रफ्षि मंगाल उत्तर प्रदेश से बड़ा है अच्छा चावल का उत्पादन करने के लिए परमपरागत विधी ऐसी होती है कि पहले पोध तयार करी जाती है नरसरी चावल के वीजों को छोटे छेत्र में उगालिया जाता है जब वह पोध बड़ी हो जाती है वहां से खोडते हैं और उखोडने के बाद पूरे खेतों में उसको पानी भरने के बाद उसको लगा देते हैं लेकिन इस परंपरागत विधी में होता क्या है कि इसको रोपन बोलते हैं एक होती है छिड़काव विधी छिड़काव विधी में क्या होता है खेत के अंदर पूरे खेत को नई विदी से चावल के उत्पादन को बढ़ावा दिया जा रहा है उसका नाम है DSR विदी क्या नाम है DSR विदी important fact है कभी भी पूछा जा सकता है DSR क्या है DSR का मतलब होता है direct seeding of rice direct seeding of rice छिड़काव नहीं करना है पहले rice को चावल को अंकूरित करना है फिर tractor के और मशीनों के माध्यम से उस अंकूरित चावल को अंकूरित धान को खेतों में रोपित कर देना है तो कहते है DSR विदी direct seeding of rice इसमें चावल का पृत्यक्स बीजार ओपन किया जाता है पंजाब सरकार द्वारा ये DSR विदी को प्रोथसान दिया जा रहा है अभी पिछले साल ऐसा भी आया था अंकूरित वीजो को छिड़काव नहीं कर रहा हैं DSR विदी से फायदा क्या होगा तो पानी की बचत होगी यूकि अंकूरित वीजो को खेत के अंदर drill करने के बाद काफी पानी के अवसकता नहीं होती है और की हम बकष्ट क्यूं कर रहा है क्योंकि चावल की खेती करने लिए नेचुरल बरसात हो नीचाहिया और अगर बरसात नहीं हो रही है बरसात से भी वैसे पानी मिल आ है इसको तो पिर्ती किलोल का क्यों है चावल आपको उत्पादत करना है इसके लिए 3 c Petri करने के लिए कितना अधिक पानी लगता है तो अगर हम DSR विधी से चावल का उत्पादन करते हैं तो हम 3600 से 2200 लिटर जो पानी है उसमें से 20% तक पानी की बचत कर सकते हैं और पैदावार में भी व्रद्धी होती है ये कुछ DSR विधी की इंपोर्टेंट बाते हैं इंपोर्टेंट त्थ्य ये आपको याद रखने एक कॉसन कभी भी किसी भी एक्जाम में पूछा जाए कि DSR विधी क्या है अच्छा उत्पादन की विधियां जो है वो जैसे मैंने अपको बताया तीन विधियों से चावल का उत्पादन किया जा हैं अमन और बोरो चावल को उत्पादन करने की तीन विधियां हैं अमन को साली भी का जाता है तो अमन या साली इसी से भारत में जो मैक्सिमम चावल का उत्पादन होता है इसी विधी से किया आता है अमन या साली विधी से सीथ काल में चावल को बोया जाता है देखिए च चावल बोया किस तरह से जाता है तो रोपण और छिड़काव दोनों विधियों से ही बोया जाता है रोपण कैसे होता है चिड़काव कैसे होता है परंपरा के विधिया मैं आपको बता चुका हूँ ओस विधी जो है वो सरद रितू में होने वाली विधी है सरद रितू जावल पैदा किया जाता है यह ग्रिस्मुन काल में पैदा होता है जाता नहीं पर और बोरो अमनसीत काल में है और सरद काल में है बोरो ग्रिस्म काल में है इन तीनों विधियों से ही पस्वी मंगाल तमिलनाडू और असम में तीनों ही फसलों का उत्पदन किया जाता है तीनों विधियों का उत्पदन से उत्पदन किया जाता है इसलिए पस्वी मंगाल जैंहीं your ставile To DC s ice- misma 750ぐらい कि फले नरसरिसे उखाड़ना उखाड़ने पाद उस पूर्ड को पानि में लगाना इस सारे की काम कोन कर काम मसीन नोदवारा किये जा रहा तो कम सरम क्या वश्म्पार में आवश्य तो लॉप्स सरंपर रिख रहे तो K ne लागत लगती है डीसर विदी के दौरा दूसरा मैंने आपको बताया पानी की बचत होती है बीस से तीस परसेंट पानी को बचाया जा सकता है डीसर विदी के दौरा पैदावार में विरदी हो जाती है डीसर विदी के दौरा दूसरा एक बहुत बड़ी समस्या है हरियाना औ पंजाब वाले छेतर में आप देखेंगे कि चावल और गेहूं दो ही खेती मुख्य रूप से की जाती है चावल काटा जाता है खेत से और उसके बाद एक दम से ही गेहूं का पदन करना मतलब खेत को तयार करते हैं और गेहूं की बुआई कर दी जाती है चावल की कटाई औ गेहूं की बुआई के बीच में जो समय होता है यानि एक फसल से दूसरी फसल के बीच में जो समय है हरियाना और पंजाब में वो उसको कहते हैं या पूरे देश में जो समय होता है उसको कहते हैं बिंडो पीरियड और ये बिंडो पीरियड जो है वो 20-25 दिन ही होता है इस र पराली को जला देते हैं, जल्दी से उसको खेढ को तयार के लिए, लेकर हम जावल जो है वो 20 65 दिन पहले ही पके तयार हो जाता है मतलब समय जो नॉर्मल पकने का, रोपन विदी से जो च चावल पक रहा है, खेत तयार हो रहा है चावल का वो 20-25 दिन पहले ही तयार हो जाएगा जिससे जो विंडो पिरियड है वो बढ़के 40-45 दिन हो जाएगा मतलब गेहूं की फसल को बोने में और चावल की फसल को काटने में 40-45 दिन का अंतर बीच में रहेगा मतलब खेत को तयार करने के लिए आ सब्सक्राइब ये question मैंस में आ सकता है ये वाला भी और ये वाला भी लिखने के लिए point मैं लिखे हुए है आगे आप point के बाद अपने हिसाब से जो मैं बता रहा हूँ उसको लिख दीजिएगा चुनोतियां के हैं चुनोतियां ये हैं कि DSR विधी में अधिक बीज के अवसकता होती है जैसा कि परमपरागत विधी जो रोपन है उसमें क्या किया जाता है पहले नरसरी तैयार की जाती है नरसरी से पोधे लिए जाते हैं पोधों को खेत में जाके रोपित कर दिया जाता ह नोर्मल रोपन में उबर ऊचा नीचा खेत है तो इसमें डौल मेड़ बनाके मेड़ बनाके भी आप पानीब भरसकते हैं लेकिन DSR विधी से अगर खेती की जा रही है चावल की तो समतल होना जरूरी है लेंड का लेवलिंग करना निवार है जिसमें पैसे क्या बसकता पड़ेगी तो इन दो चुनोतियां हैं DSR विधी को अपनाने के तीचे किसानों के सामने दो चुनोतियां आती हैं लेकिन सरकार को क्या करना चाहिए सरकार को अधिक से अधिक किसानों को इस विधी के बारे में बताना चाहिए इस विधी को अपनाने के लिए प्रोसाइद किया जाना चाहिए ताकि पानी की बचत हो सके पैदावार बढ़ सके और अफसिष्ट देहन की समस्य का समधान हो सके और पंजा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप वीडियो में भी तक बने हुए हैं, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ जो तैयारी कर रहा हैं, उनके साथ सेर भी कीजिएगा, मिलते हैं ऐसी ही किसी और इंट्रेस्टिक क्लास में, तब त ये अर्वालाइब टाम है कि प्लीज फेपैलयूबकर प्लीज को सब्सक्स्राइब नहीं कि इस ए